Fifth, good morning. हम इससे पहले वाली क्लास में पढ़ रहे थे चैप्टर सेवनटीन Our District, अर्थात हमारा जिला चित्तौड़गढ़ के बारे में। इसमें हम लोगों ने डिस्कस एंड टेल ये प्रश्न हम लोगों ने कर लिए थे और मैंने आपको ये होमवर्क दिया था कि आपको कॉपी में करना है। ठीक है, बात समझ में आई? फिर देखो यहाँ पर नेक्स्ट करते हैं हम लोग, what is the main language spoken by the people of your district, कि आपके डिस्ट्रिक्ट में कौन सी भाषा बोली जाती है। तो हम चित्तौड़गढ़ डिस्ट्रिक्ट में रहते हैं तो यहाँ पर मेवाड़ी भाषा बोली जाती है। कौन सी? Mewari. Which is the main dress worn by man and women of your district, कि जो चित्तौड़गढ़ डिस्ट्रिक्ट है वहाँ की जो मेन ड्रेस है किसकी, मैन और वुमेन की, वो कौन सी है। अब देखो यहाँ पर मैन वियर टर्बन मतलब पगड़ी, अंगरखा, जिस तरह से हमारे जो अपर पार्ट जो है बॉडी का उसको ढकने के लिए क्या यूज़ करते हैं लोग, अंगरखा। और जो लोअर पार्ट जो बॉडी, बॉडी है उसको ढकने के लिए क्या पहनते हैं, धोती। तो मेन क्या पहनते हैं, टर्बन, अंगरखा, A N G R A K H A, और dhoti, D H O T I, dhoti. और वुमेन क्या पहनती है, घाघरा, चोली, ओढ़नी। तो वुमेन वियर घाघरा, चोली और ओढ़नी। Where is district hospital situated of your district, कि हमारा जो जिला चित्तौड़गढ़ है वहाँ पे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल कहाँ पर स्थित है। तो ये एड्रेस दे रखा है A sixty three Udaipur road, Sainthi, Bapu Nagar, Chittorgarh. ठीक है। Write the name of famous player, freedom fighters, artist and social activist of your district. ये होमवर्क करना है। Which are the main crops grown in your district, कौन कौन सी जो मुख्य फसल है वह आपके ज़िले में उगाई जाती है। तो यहाँ क्या हो गया, वीट, बार्ले, मैच और mustard.
ठीक है। Which are the main factories located of your district, कौन कौन सी फैक्ट्रीज आपके ज़िले में स्थित है। तो यहाँ पर देखो, Birla corporation limited Chanderi, JK cement Nimbahera, Hindustan zinc limited hydro first village Puthauli, Khaitan chemical and fertiliser limited Nimbahera. ठीक है, तो कौन कौन सी फैक्ट्रीज हो गई, ये चार लिखे हुए, आपको नोटबुक में भी यही लिखना है। मतलब कहने का मतलब कि जो भी मैं पेन से लिख रहा हूँ उसके क्वेश्चन आंसर्स आपको उसके सामने ही लिखने हैं। ठीक है, नोटबुक में लिखना है, पहले क्वेश्चंस लिखोगे फिर आंसर लिखोगे। फिर इसके नीचे देखो, which is the main food item of your district, कि मुख्य भोजन कौन सा है अपने चित्तौड़गढ़ जिले का। तो दाल, बाटी, चूरमा, गट्टे की खिचड़ी, जी ए डबल टी ई गट्टे की, के आई की खिचड़ी, के sorry C H I C H D I khichdi. Next question है, where are important fairs held in your district. अब कौन कौन से मेला लगता है यहाँ पर? महाराणा प्रताप जयंती, गंगौर, जौहर मेला और रंग तेरस। फिर यहाँ पे कुछ इम्पोर्टेंट्स है जो हमारे ज़िले से संबंधित है, जिसमें डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर का नाम mister Kishore Kumar Sharma, member of parliament Chandra Prakash Joshi, जिला प्रमुख सुरेश धाकड़। ठीक है, ये जो मेन मेन चीज़ें हैं वो मैंने आपको लिखा दी और यही आपको करना है। ठीक है, फिर यहाँ देखो पेज नंबर 136, How many district, how many district are there in Rajasthan? तो आप क्या लिखोगे यहाँ पर? There are 33 districts in Rajasthan. What are the name of your district? तो आपके डिस्ट्रिक्ट का नाम क्या है? चित्तौड़गढ़, है ना। What are the name of district surrounding your district? तो कौन कौन सा हो गया अपने आसपास के डिस्ट्रिक्ट का नाम? एक तो प्रतापगढ़, ठीक है। दूसरा कौन सा हो गया आपका? दूसरा ऊपर की तरफ भीलवाड़ा, फिर राजसमंद, और कौन सा हो गया आपका? उदयपुर, ठीक है। तो ये कौन कौन से हो गए हमारे डिस्ट्रिक्ट के पड़ोसी जिले, ठीक है। Mark and colour your district on the map of Rajasthan. और आपको क्या करना है यहाँ पर? राजस्थान का मैप लेकर आना है आपको दुकान से, और फिर जो ये वाला भाग है आपका चित्तौड़गढ़ डिस्ट्रिक्ट, उसे आपको क्या करना है? कलर करना है, ठीक है। बात समझ में आई कि आपको जो राजस्थान का ये मैप है, पॉलिटिकल मैप, ठीक है, ये लेकर आना है आपको दुकान से, और फिर आपको क्या करना है, चित्तौड़गढ़ डिस्ट्रिक्ट को क्या करना है, कलर करना है इतने वाले पार्ट को, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया, होमवर्क हो गया। अब आपको नोटबुक में क्या करना है, ये आपका क्वेश्चन 1, क्वेश्चन 2, क्वेश्चन 3 और क्वेश्चन 4। और क्वेश्चन 4 कहाँ करना है आपको, मैप में, ठीक। फिर इसके बाद में 4 के बाद में क्वेश्चन 5, 6, 7 और ये 8, ठीक। फिर इसके बाद में 8 हो गया, 9, 10 और ये 11। देख लो यहाँ पर, ठीक है, फिर इसके बाद में ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन और सिक्सटीन, यहाँ पर देख लो इसके आंसर्स। जो जो भी पेन से लिखे हुए हैं उसके आगे जो आंसर लिखा हुआ है उसका क्वेश्चन डाल के आपको EVS की नोटबुक में ये लिखना है। ठीक, और क्वेश्चन नंबर जो थर्टीन है इसका आंसर मैंने यहाँ लिखा हुआ है। ठीक है, थर्टीन का। ठीक, अब देखो आपको मैप लेकर आना है। On the map of Rajasthan mark your district and its two neighbouring district. इसका मतलब क्या हो गया? अब देखो ये तो आपका राजस्थान का मैप हो गया और फिर इसके बाद में आपका ये चित्तौड़गढ़। ठीक है, तो नीचे कौन सा हो गया आपका? प्रतापगढ़, ऊपर भीलवाड़ा, और ये कौन सा हो गया आपका? राजसमंद, और ये कौन सा हो गया आपका? उदयपुर। ठीक है, ठीक है, तो ये चित्तौड़गढ़ के ऊपर कौन सा आ गया आपका? भीलवाड़ा, और फिर इसके बाद में कौन सा आ गया आपका? राजसमंद, और ये कौन सा आ गया आपका? उदयपुर। तो ये हमारे चित्तौड़गढ़ जो डिस्ट्रिक्ट है उसके क्या हो गए? नेबरिंग डिस्ट्रिक्ट हो गए हैं। ठीक है, पड़ोसी जिले हो गए। तो ये आपको मैप में ये ऐसा कैसा ही करना है। ठीक है, और इसके बाद आप लोग जो भी काम करेंगे उसको व्हाट्सएप पर भेजें। ठीक है।